कि स्टूडेंट आज मैं आप लोगों को नंबर सिस्टम के बारे में पढ़ा रहा है यह 4 क्लास 5 क्लास के तेंट्स के लिए हैं अब कि सबसे पहले आप लोग जानेगा डिजित के में पढ़ना है डिजिट क्या होते हैं उसके बाद नंबर है डिजिट है यानि अंक क्या है तो जीरो वन डू तो त्री फॉर फाइब सिक्सेट सेवेनेट नाइन टेन नाइन इसको अंक कहा जाता है जीरो से ले करके साढ़ा है नमबर नमबर क्या होता है कि छिंगल डिजिट से लेकर जैसाए टू है थ्य है यह सब को दो भी हम लों लोग डिजिट जो है वन से लेकर के ? यह वी एक प्रकार का नंबर होता है और ऊटिजिट ठीजीट फॉर ढिजिट सेबढ से सबी डिजिट नैन डिजिट इस तरह से सभी डिजिट्स को मिला करे यह तून और तन टू जीलिटं यह प्छू यह जलिए जीतिन एकόल में सिफेंबर का पॉरमेशन होता है यह आपका नमबर बनते जाता है 100, 700, 900, 3000, 4000 इस तरह से नमबर का फ मुझेसन होता है अब है as smallest number, digit के बाद आप number समझें number कैसे form होता है, दो या दो से अधिक उसमें digit होंगे तो number का formation होगा number formation करने के बाद उसमें आप देखना रहता है कि a smallest number and largest number तो smallest number क्या है smallest number का मतलब है कि जैसे two digits हम लोग ले करके चलते हैं two digits two digit जो है आपका 10 से start हो करके 99 तक जाता है 99 के बाद 100 जो है आपका 3 digit हो जाता है उसमें 3 digit हैं तो two digit का सबसे smallest number हो जागा 10 और largest number हो जागा 99 99 से अधिक two digit का कोई भी number नहीं होगा इसलिए इसको हम लोग largest two digit number कहते हैं और इसको smallest two digit number कहते हैं तो इसी परकार as smallest हम लोग three digit number लिखेंगे तो 100 हो जागा 100 101 102 इस तरह से आपको जाएगा 999 तक तो smallest three digit number is equal to हो जागा आपका 100 यारी one पर हम लोग two zero दे हो देंगे और 999 यानि 999 यह आपका largest three digit number हो जाएगा इसी परकार four digit का smallest आपको कहेगा smallest number तो one पर three zero देंगे five digit का बोलेगा तो one पर four zero देंगे ten thousand हो जाएगा तो ten thousand five digit का smallest number हो जाएगा और three digit का आप जैसे largest number 999 हो गया फोर डिजिट का कहेगा largest number तो nine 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 four times देज़ेगा इस तरह से five digit का कहेगा five times देज़ेगा तो largest number और smallest number आप समझ गये smallest number का मतलब उससे छोटा तो one पर हम लोग three three zero देंगे seven digit का कहेगा तो one पर six zero दे देंगे तो इस तरह से यह smallest seven digit number हो गया और largest seven digit कहेगा तो nine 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 seven times लिख देंगे smallest and largest समझ गया है प्रोडिसेजर प्रोडिसेजर और होता है सक्सेजर तो प्रोडिसेजर का मतलब है कि when one is subtracted from a number किसी number से यदि हम लोग one को सब्ट्रेक्ट कर देते हैं तो वह उसका प्रोडिसेजर कहलाता है जैसे प्रोडिसेजर ओफ 99 99 का प्रोडिसेजर हो जागा आपका nine nine minus one यानि 98 उसमें से एक हम लोग भटा देंगे उसको हम लोग प्रोडिसेजर करते हैं और सक्सेजर का मतलब होता है कि when one is added to a number किसी number में यदि हम लोग one को जोड देते हैं तो वह उसका सक्सेजर कहलाता है मतलब एक हम लोग उसमें add कर देते हैं ठीक है जैसे सक्सेजर ऑफ 99 यानि 99 is equal to हो जागा 99 plus one is equal to 100 ठीक है तो इसके बाद हम आपको बताएंगे कि इसके number से का जो number system में कैसे हम लोग इसको लिखते हैं तो दोठो होता है एकठो इंडियन system एकठो होता इंटरनेशनल system तो write in words में किस परकार हम लोग उसको लिखेंगे यह हम आपको बता रहे हैं देखिए इंडियन सिस्टम में हम लोग किसी भी डिजिट को मैंने जो डिजिट से नंबर बनता है उसको किस टाइप से हम लोग उसको राइट इन वर्ड्स मतलब वर्ड्स में किस तरह से हम लोग उसको लिखते हैं जैसे देखिए सबसे पहले इंडियन सिस्टम में होता है और once में three digit होते हैं once, tens and hundred ये तीनों को हम लोग बोलते हैं once once में उसके बाद होता है thousand thousand में आता है thousand and ten thousand दो ठोड़िजिट होंगे इसमें ten thousand में thousand में मतलब कि आपको दो ठोड़िजिट रहेंगे और lakhs, lakhs में हो जाएंगे आपका two digits, lakhs and ten lakhs और करोर में भी two digit होंगे करोर and ten करोर तो इस टाइप से हम लोग number system मने Indian system में इस टाइप से हम लोग words में इसको read करते हैं या फिर write करते हैं लिखते हैं या पढ़ते हैं जैसे देखेए example के तोर पर है आपको कि लिखा हुआ है two, nine, four, seven, three, three, nine, eight, two इसको इस टाइप से हम लोग लिख दियें तो आपको सफा पता चलेगा इससे कि यह कितना लिखा हुआ है इसको किस तरह से हम लोग पढ़ेंगे तो two, करोर है two, करोर और lakhs में है eight और nine दोनों तो हम लोग दोनों को एक साथ मिला करके पढ़ेंगे तो हो जागा 89 लाक्स और three और seven दोनों है thousand में तो हो जागा 37,000 409 होगे आपका 10 यानि हो जागा 92 तो इस टाइप से हम इसको लिखेंगे कि two, करोर, 89 लाक 37,492 ठीक है उसी परकार देखिए दुसरा एक्जामपल है आपको इसको two, four, three, two, nine, three तो ये आपका लाक तक ही पहुचा तो इसको हम लोग बोलेंगे three lakh, three lakhs हो जागा 92,000 हो जाएंगे और 342 इस टाइप से आप इंडियन सिस्टम में किसी भी नंबर को represent करेंगे या फिर उसको किस तरह से लिखेंगे ये आपके लिए था और इसी तरह से आप इंडियन सिस्टम समझ गया है उसके बाद हैं इंटरनेशनल सिस्टम